सेरेल पंड्या स्टोर में आया है हाई पॉइंट ड्रामा जहां धवल है बहत परिशान इस बात को लेकर कि आखिर वो करे तो क्या करे एक तरफ है नताशा तो दूसी तरफ है उसके पिता समान अम्रीश सेरेल पंड्या स्टोर में धवल पंड्या स्टोर को लेकर करता है अम्रीश से सवाल धवल अम्रिज से कहता है कि जिस पंड्या स्टोर को वो पत्थर का दुकान समझता था उसने मा की तरह पाला है उस परिवार को धवल कहता है कि नताशा के गुज्रवे परिवार की आत्मा बस्ती है उसमें और आज उसी पंड्या स्टोर को छीन कर आज आपने नताशा को एक बार फिर से अनात कर दिया है धवल की ये बाते सुनकर घर के सभी लोग होते हैं शौग लेकिन तभी अमरीश धवल के बातों का देता है जवाब ये कहते हुए कि मैं तुमसे एक सवाल करता हूँ कि तुम मुझे इतना बताओ हमने नताशा के साथ क्या गलत किया है वो वापस इस घर में आई थी उसने कहा था कि जिस दिन धाय मा की तब्या ठीक हो जाएगी उस दिन पंड़ा स्टोर आप लोगों के नाम कर दूँगी और कितना इंतजार करते हम एक एक दिन हम पर भारी पड़ रहा है हमारे उपर करजा हो गया है जी हां अमरिश यहां धवल के सामने करता है खुलासा ये कहते हुए कि हां करजा है हमारे उपर देड सो करोन का करजा अमरिश धवल को दिखाता है और कहता है कि देख रहा है तू कितना लोन है उतरेगा कैसे ये लोन जिसके बाद अमरिश धवल से कहता है कि तू दिल से सोच रहा है किसी को तो दिमाग से सोचना पड़ेगा उन्हें बचाने के लिए हम अपने परिवा को सड़क पर नहीं ला सकते वह ये सब सुनकर धवल आमरीश से कहता है कि पापा के जाने के बाद आपने बाप बन कर हमें समहला लेकिन जब बाप पाप करने लगे तो उसे सुधाने के लिए बेटा प्राशित का रास्ता चुनेगा वेल यहां तो भले ही धवल ने कह दी है बड़ी बात लेकिन अब उसके सामने है बड़ा चैलेंज कि आखिर एक तरफ नताशा है तो दूसी तरफ पिता समान अमरीश अब कैसे सब कुछ ठीक करेगा धवल ये देखना दिल्चस्प होगा अब करेगा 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 अब करेगा